दोस्तों, ये कहानी फलादिन नाम के राजा की है, जिसका दिमाग उसके आंडों में होता है और ये झोपड़ी का अखंड चूतिया होता है और ये अपने चूतियापे से अपने देशवासियों की कैसे गांड फाड़ता है वो आप मेरे इस वीडियो में देखोगे। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक काल्पनिक गांव वादिया दिखाया जाता है, जहां एक फलादिन नाम के बच्चे का जन्म होता है। फलादिन के जन्म के बाद से ही उसकी माँ को टपका दिया जाता है और कुछ समय बाद उसके बाप को भी यमराज का नोटिस मिल जाता है। अब सिर्फ सात साल की उम्र में हमारा फलादिन वादिया का राजा बन जाता है। फिर हमें कुछ साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां अब हमारे फलादिन का बड़ा और खड़ा दोनों होता है। फलादिन बिल्कुल अपने बाप की तरह पक्का मादर चोद और सनकी था और उसकी जो मन में आता था वो वही करता था और वो अपने देश में ओलंपिक रखवाता है और उसमें खुद भी भाग लेता है और जो उसे रेस में आगे निकल जाता है वो उसकी गांड पर गोली पड़वा देता है और इसी तरह वो ओलंपिक में चौदह गोल्ड मेडल जीत जाता है। और फिर फलादिन अपने महल के बाहर आता है और कहता है, सदियों से सोई इन आंखों को एक बार जगाने आ जाओ, माना कि तुम चूत नहीं दोगे, एक बार दिखाने ही आ जाओ। फलादिन की इस शायरी पर सब तालियां मारने लगते हैं और फिर वो कहता है, अब पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी और हम जल्दी न्यूक्लियर वेपन को तैयार कर लेंगे। इसके बाद फलादिन अपने न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर में जाता है और वहाँ अपने चाचा तामीर से मिलता है और वो दोनों अंदर जाते हैं और हमारा फलादिन देखता है उसकी मिसाइल बहुत छोटी बनी है। ये देखकर फलादिन को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो अपने साइंटिस्ट नदाल को बुलाने की कहता है, पर वहाँ खड़ा साइंटिस्ट बोलता है, नदाल को तो आपने मरवा दिया था पर फलादिन को कुछ याद नहीं होता है। और जब वो अपने दिमाग पर जोर डालता है तो उसे याद आता है उसने दो साल पहले नदाल को ऊपर पहुंचा दिया था। अब प्रेजेंट टाइम में एक साइंटिस्ट कहता है, आप ये बात भूल गए थे, पर फलादिन अपने दांत दिखाते हुए कहता है, मैं भूला नहीं था। और वो उस साइंटिस्ट को भी मरवा देता है और वो अपने महल वापस आ जाता है जहां उसकी सिक्योरिटी में सिर्फ लड़कियां ही होती हैं। दरअसल फलादिन अपनी सिक्योरिटी में सिर्फ लड़कियां ही रखता है ताकि वो बाद में उन सबका ढोल बजा सके। जब फलादिन अपनी कार से बाहर आता है तो उसे एक आदमी गोली मार देता है, पर हमें पता चलता है जिसकी गांड पर गोली पड़ी थी वो फलादिन नहीं, फलादिन का डुप्लीकेट था। दरअसल फलादिन हमेशा अपना डुप्लीकेट रखता है ताकि कभी उस पर हमला हो तो उसका डुप्लीकेट ही मारा जाए। फलादिन इतना बड़ा चूतिया होता है, वो उस लाश को उठने को कहता है और वो जब नहीं उठती तो वो अपने अंकल को इशारा करता है कि वो इस लाश को भी मरवा दें। और अब हम यहाँ देखते हैं फलादिन का चाचा किसी को फोन करता है और कहता है फलादिन फिर से बच गया और हमें उसके जैसा दिखने वाला किसी और को ढूंढना होगा जो हमारा काम करवा सके। और अब हमें पता चलता है कि तामिर ही फलादिन को मरवाना चाहता है ताकि वादिया का पूरा कंट्रोल उसके हाथ में हो। अब ये लोग फलादिन के जैसे दिखने वाले को ढूंढने लगते हैं और उन्हें फलादिन जैसा ही एक आदमी मिल जाता है जो कि उसकी तरह ही बावली गांड होता है। दूसरी तरफ हम फलादिन को देखते हैं जो एक हॉलीवुड एक्ट्रेस के संग भटाभट भटाभट करता है और वो एक्ट्रेस दर्द से कराते हुए बोलती है, डरने लगा मैं, चीखने लगी, वो हुआ दर्द इतना कि सह ना सकी, तकलीफ हुई इतनी, बोला इसे बाहर निकालो।
और इस हाथी के घोड़े को छोड़कर दूसरा हथियार मेरे अंदर डालो। और पेलम पिलाई करने के बाद फलादिन उसके साथ एक फोटो लेता है और उसे दीवार पर चिपका देता है। और हम देखते हैं फलादिन ने आज तक जितनी भी लड़कियां बजाई थी उसने सबका फोटो दीवार पर चिपका रखा था। अगले दिन फलादिन वीडियो गेम खेल रहा होता है तो वहाँ उसके चाचा तामीर आते हैं और वो फलादिन से कहते हैं तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणु हथियार की सफाई देनी होगी वरना वो वादिया पर कब्जा कर लेंगे। अब फलादिन अमेरिका जाता है जहाँ सब उसके नाम के नारे लगा रहे होते हैं। दरअसल अमेरिका के लोग चाहते थे वादिया में डेमोक्रेसी हो और कोई चूतिया राजा उनकी गांड ना फाड़ सके। अब फलादिन अपने सिक्योरिटी हेड से मिलता है जिसका नाम क्लिटॉन होता है। क्लिटॉन फलादिन को बिल्कुल पसंद नहीं करता है और रात में जब फलादिन सो रहा होता है तो वो उसका किडनैप कर लेता है और वो उसे अपने टॉर्चर करने वाले हथियार दिखाता है, पर फलादिन उसका और उसके हथियारों का दोनों का मजाक उड़ाता है और अपना मजाक बनता देख क्लिटॉन किलस जाता है तो वो उसकी दाढ़ी काट देता है और जब वो उसकी दाढ़ी को जला रहा होता है तो उसकी दाढ़ी की आग से वो भी जल जाता है और यहाँ फलादिन भी आज़ाद होकर भाग जाता है। और अब फलादिन की दाढ़ी कट जाने से उसे कोई पहचान नहीं सकता था और वो अगले दिन वहीं जाता है जहाँ उसे भाषण देना था और वो देखता है उसका हमशक्ल उसके चाचा के साथ भाषण देने जाता है और वो सब समझ जाता है ये प्लान उसके चाचा तामीर का था और इस बात पर उसे बहुत गुस्सा आता है और वो रेलिंग तोड़कर अंदर घुसने लगता है, पर सिक्योरिटी उस पर हमला कर देती है और वो नीचे गिर जाता है। अब जोई नाम की लड़की आती है और उसे अपनी स्कूटी पर बैठाकर ले जाती है। अब जोई उसे अपनी दुकान पर लाती है जहां वो काम करती थी और वो उसे पहनने के लिए कपड़े देती है और उससे पूछती है क्या तुम मेरे साथ मेरी दुकान पर काम करोगे, पर फलादिन बोलता है मैं चूतियों के साथ काम नहीं करता और वो ये बोलकर वहां से चला जाता है। अब फलादिन सड़कों पर भटक रहा होता है और उसे नदाल दिखता है जिसे देखकर फलादिन को पाँच सौ चौसठ डिग्री का झटका लगता है और वो नदाल का पीछा करने लगता है और उसका पीछा करते करते वो एक बार में पहुंच जाता है और इस बार में उन्हीं लोगों की एंट्री होती है जो फलादिन से नफरत करते थे। अब वहां पर काम करने वाला एक नौकर फलादिन को पहचान लेता है और सब में ढिंडोरा पीट देता है। अब सब लोग फलादिन को बजाने वाले होते हैं पर नदाल उसे बचा लेता है और कहता है ये मेरा दूर का कजन है। नदाल ने फलादिन को पहचान लिया था और वो उससे पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो। फलादिन कहता है मेरे चाचा ने मुझे धोखा दिया और वो अब वादिया पर कब्जा करना चाहते हैं और वो नदाल से कहता है तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी, पर नदाल उससे कहता है तुम्हारी मदद के बदले में तुम्हें मेरी नौकरी मुझे वापस करनी होगी और फलादिन भी मान जाता है। अब ये दोनों उस होटल के पास जाते हैं जहाँ फलादिन का डुप्लीकेट है और तभी वहाँ फलादिन जोई को देख लेता है और उसे छुपने लगता है, जिस पर नदाल उससे पूछता है तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तो फलादिन कहता है मुझे ये हिजड़ी जैसी दिखने वाली लड़की पसंद नहीं है। इस पर नदाल कहता है अगर तुम उस लड़की को जानते हो तो हम आसानी से उसकी मदद से होटल में घुस सकते हैं। अब फलादिन को ना चाहते हुए भी जोई के शॉप पर काम करना पड़ता है, पर वो वहाँ काम करने की जगह सब बिगाड़ देता है। अब फलादिन के पास नदाल का कॉल आता है और वो उससे कहता है, मैंने सारा प्लान बना लिया है, हम कैंटीन के सामान के बहाने उस होटल में जाएंगे और नकली फलादीन को हटाकर असली फलादीन को ले आएंगे। अब फलादीन को ये प्लान बढ़िया लगता है और वो जोई को भी पसंद करने लगा था और वो उसकी दुकान पर सही से काम करने लगता है और उसकी पूरी दुकान का नक्शा ही बदल देता है। अब एक दिन दुकान पर एक औरत को लेबर पेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं होता है कि उसे हॉस्पिटल ले जाया जाए और फलादीन को ये नहीं पता होता है कि डिलीवरी कैसे करते हैं, पर वो उस औरत की सक्सेसफुल डिलीवरी कर देता है। और अब जोई फलादीन से इम्प्रेस हो जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है और वो अपना पूरा जीवन फलादीन के साथ बिताना चाहती है। पर फलादीन जोई से कहता है, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, और वो उसे अपनी सारी सच्चाई बता देता है कि वो वादिया में लोगों की कैसे गांड फाड़ता है। अब ये सब जानने के बाद जूही बहुत गुस्सा हो जाती है और उसे वहां से जाने को कहती है। अब फलादीन रोड पर भटक रहा होता है और वो टीवी पर देखता है फलादीन के जाने से वादिया में सब खुश हैं और वो अपने देश में डिक्टेटरशिप नहीं चाहते हैं। अब ये सब देखकर फलादीन को लगता है उसे कोई पसंद नहीं करता और वो डिसाइड करता है वो अपनी जान दे देगा। अब वो एक पुल से कूदने वाला ही होता है, पर तभी नदाल वहां आकर उसे समझाने लगता है। अब फलादीन अपना मरने का प्लान कैंसिल कर देता है और अब अगले दिन फलादीन बड़ी मुश्किल से होटल के कमरे में जाता है और वहां नकली फलादीन को भगाकर उसकी जगह ले लेता है। अब अलादीन उस मंच पर जाता है जहां वादिया का नया संविधान पढ़ा जाने वाला था। अब इसी दौरान फलादीन उस पेपर को फाड़ देता है जिसमें लिखा था वादिया में डेमोक्रेसी चलेगी। फिर अलादीन ये बोलने ही वाला होता है वादिया में सिर्फ डिक्टेटरशिप चलेगी, पर तभी वहां जोई आ जाती है और फलादीन उसे देखकर अपने विचार बदल देता है और कहता है वादिया में हमेशा डेमोक्रेसी ही चलेगी। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं। अब वहां फलादीन का चाचा तामीर आकर फलादीन पर गोली चला देता है, पर वो गोली उसे नहीं लगती बल्कि उसके डुप्लीकेट को लग जाती है। अब फलादीन जोई को अपने साथ वादिया ले जाता है और उससे शादी कर लेता है और शादी के दौरान जोई उसे बताती है कि वो एक जोइस है और ये सब जानने के बाद फलादीन को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो जोई को ही मरवाने का इशारा कर देता है और यहीं पर इस मूवी का एंड हो जाता है। तो दोस्तों कैसा लगा ये आपको हमारा explanation? दोस्तों अगर आपको ये मूवी देखनी हो दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। दोस्तों लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों अगर ये आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो दोस्तों वीडियो को एक लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।